तो मेरे प्यारे साथियों, मैं आपको सबसे पहले तो यह क्लियर करता हूँ इस वीडियो में कि अगर इस वीडियो में अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा तो आपके मन में जो भी है ना, आप नीचे लिख कर जा सकते हैं। तो मेरे प्यारे साथी, कहना यह है, अगर आपको आज के बाद RNA नहीं समझ में आएगी तो आप ना, अब देखिए दोस्त, अब यह ज़रूरी नहीं कि मैं RNA का फुल और फुल जानकारियाँ दे ही दूंगा। दोस्तों, मैं फुल जानकारियाँ देने का प्रयास किया हूँ, अगर उसमें थोड़ा सा भी कुछ छूट जाए तो आप मुझे छोटा सा बालक समझकर माफ़ कीजिएगा। तो मैं आपको यही क्लियर करूँगा, अगर आपको नहीं समझ आएगी तो आप यहाँ से वीडियो छोड़कर जा सकते हैं और नीचे कमेंट में कुछ लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आज के इस वीडियो में हमको जानना क्या है, RNA. तो जिसने भी भाई अगर DNA को नहीं देखा है, DNA, तो यार DNA ना हमने पिछली लेक्चर में बता दिए हैं। अगर आप DNA नहीं देखे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप उसका link है और वहाँ से आप देख सकते हैं। तो मेरे प्यारे साथी, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे क्या कि हमारा जो RNA होता है ना, वह क्या होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है, RNA. तो यहाँ पर आप हिंदी में देख सकते हैं RNA ka full form जो है कुछ इस प्रकार की है कि देखिए, और हाँ, अगर आपको लिखना होगा तो वीडियो को रोक रोक कर और आप लिख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप हम कहेंगे लिखने के लिए, आप लिख लीजिएगा, और नहीं भी याद पड़ेगी तो आप यार लिख लेना, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं RNA ka full form हिंदी में क्या लिखा हुआ है, राइबो न्यूक्लिक अम्ल। तो यार कभी-कभी आपको बोलचाल की भाषा में हम राइबोज भी बोल देते हैं, तो आपको घबरानी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, राइबो न्यूक्लिक अम्ल। अब इससे राइबो न्यूक्लिक अम्ल हम क्यों बोलते हैं, तो मेरे साथ ही हमारा जो RNA होता है ना, वह कहाँ पर होता है, केंद्रक में होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम राइबो केंद्रक अम्ल कह सकते थे। तो हमारा जो राइबो न्यूक्लिक हमारा जो अम्ल होता है ना, वह कहाँ पर होता है, केंद्रक में होता है। अभी हम आगे चर्चा करेंगे, अब आपको घबरानी नहीं है। तो यहाँ तक की बात आई कि नहीं आई, यहाँ पर आप देख सकते हैं राइबो न्यूक्लिक अम्ल, ये कह सकते हैं एसिड है। तो यहाँ पर इसका हिंदी में भी आपने देख लिया आ, इसका परिभाषा, और इसके बाद आपने कह सकते हैं इंग्लिश और हिंदी दोनों में परिभाषा आप देख लिए। परिभाषा नहीं, इसका मतलब आप या फुल फॉर्म देख लिए। अब हम इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों को प्राप्त करते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर हम बहुत ही अगर आराम से बनाए तो वीडियो एक घंटा दो घंटा का हो जाएगी, लेकिन यहाँ पर हम तीस मिनट बीस मिनट में निपटाने का सोचूंगा। तो चलिए आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे प्यारे साथी, अब यहाँ पर यहाँ पर आप लिख लीजिए और यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है, महत्वपूर्ण जानकारियाँ, ठीक है। अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट पटाख से लीजिए, ठीक है, और इसको हम छोटा भी कर देंगे तो कुछ नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है, राइबो न्यूक्लिक अम्ल किसमें पाया जाता है, राइबो न्यूक्लिक अम्ल किसमें पाया जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे प्यारे साथी कि इसलिए इसे हम केंद्रक का भाग कहते हैं। दोस्तों राइबोज न्यूक्लिक अम्ल किसमें पाया जाता है, तो आपको याद रखनी है केंद्रक में, इसलिए हम इसको कहते हैं केंद्रक का भाग, ठीक है। ये कहाँ पाया जाता है, तो केंद्रक में, आप यहाँ पर देख सकते हैं, क्लियर। तो आगे की बातों को हम देखते हैं, आगे यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यार केंद्रक के अलावा माइट केंद्रक, अब आपको से बात ये भी पूछा जाएगा कि हमारा जो राइबोज न्यूक्लिक अम्ल जो होता है ना, यानी RNA जो होता है ना, वह केंद्रक के अलावा और कहाँ पाया जाता है। तो आपको बात याद रखनी है कि केंद्रक के अलावा माइटोकॉन्ड्रिया, यानी अगर आपसे पूछ दिया जाए कि हमारा जो RNA होता है ना, राइबो न्यूक्लिक एसिड जो होता है, सबसे ज़्यादा आपको कहाँ पाया जाता है, तो आपको याद रखनी है कहाँ पर, तो केंद्रक में, और इसके बाद माइटोकॉन्ड्रिया में, और इसके बाद आप देख सकते हैं क्लोरोप्लास्ट में। अब बात आती है यार क्लोरोप्लास्ट क्या होता है, तो आप यहाँ पर देख देखिए एक बात तो और है, मैं अगर नहीं भी समझाऊंगा तो आप यहाँ पर लिखा हुआ से आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, केंद्रक के अलावा माइटोकॉन्ड्रिया में अथवा पेड़ पौधे के क्लोरोप्लास्ट में पाए जाते हैं। तो यार आपको तो पता ही है कि हमारा जो पत्ती होता है उसमें क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं, तो उसमें भी क्या पाया जाता है, हमारा DNA, यानी कह सकते हैं सॉरी RNA पाई जाती है। तो यहाँ पर हम RNA की बात कर रहे हैं, RNA. तो RNA का जो फुल फॉर्म होता है राइबो न्यूक्लिक अम्ल, यानी आर से राइबो, एन से न्यूक्लिक और ए से एसिड, क्लियर। और यहाँ पर आप देख सकते हैं RNA जो होता है ना, मुख्य रूप से कहाँ पाई जाती है, एक केंद्रक में होता है। अब बात आती है कि यार हमारा केंद्रक केंद्रक होता क्या है। तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि हमारा जो कोशिका होता है, देखिए हमारे बॉडी के अंदर बहुत सारे कोशिकाएं हैं, हमारे बॉडी के अंदर बहुत सारे ऐसे कोशिका हैं जो मिलकर हमारे बॉडी को तैयार किए हैं। तो हमारे बॉडी के अंदर बहुत अनगिनत क्या है, कोशिका हैं। तो अगर हम एक कोशिका को ले लें तो एक कोशिका का जो संरचना होता है कुछ इस प्रकार की होती है, और इसके बाद ऐसे और ऐसे, मतलब इसमें जाते जाते बहुत चीज़ मिलते हैं।
तो हमारा जो कोशिका जो होता है ना, कोशिका के मध्य भाग यानी जंतु कोशिका के मध्य भाग, हमारा जो कोशिका होता है उसका मध्य भाग दोस्तों कहलाता है केंद्रक। क्लियर? आपको यहाँ तक की बातें आई कि नहीं आई? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं RNA ना मुख्य रूप से कहाँ पाया जाता है, केंद्रक में। क्लियर? यहाँ पर आप देख सकते हैं तो डीएनए का समूह क्या कहलाता है, गुणसूत्र। अब यहाँ पर तो डीएनए तो बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन आप, आपको यहाँ पर बातें ख्याल रखनी है कि हमारा जो डीएनए होता है ना <clears throat> उसका समूह हमारा क्या कहलाता है, गुणसूत्र। अब बात आती है कि यार डीएनए का समूह, ऐसे समझिए हमारा कोशिका का समूह क्या कहलाता है, ऊतक। उसी प्रकार हमारा डीएनए का समूह यानी बहुत सारे डीएनए मिलेंगे ना तो आपको गुणसूत्र बनाएंगे। क्लियर? और यहाँ पर आप देख सकते हैं जिनका समूह डीएनए कहलाता है। तो यार छोटी सी यहाँ पर जो मेरे साथी हैं वे आपको यहाँ पर नोट्स में डीएनए के बारे में दो तीन बातें को यहाँ पर लिख दिए हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि अब यहाँ पर RNA लिखे हैं तो RNA को ही जानना ज़रूरी है। तो यहाँ पर हम डीएनए के बारे में भी कुछ जानकारियाँ यहाँ पर देख लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जिनका समूह डीएनए कहलाता है। अब बात आता है कि हमारा ना ये जीन आखिर होता क्या है। तो गाइज हमारा जो डीएनए होता है ना, डीएनए का सबसे छोटा क्या होता है, वह कण होता है जिसको हम कहते हैं जीन। जिस तरह हमारा को हमारा जो मूलभूत इकाई होता है वह आपको कोशिका होता है। तो अगर आपसे पूछ दिया गया है कि हमारा शरीर के सबसे छोटी इकाई को क्या कहते हैं, तो कोशिका कहते हैं। उसी प्रकार डीएनए का हमारा सबसे छोटा इकाई होता है जीन, और जीन का समूह क्या कहलाएगा, आप समझ ही रहे हैं, कह सकते हैं डीएनए यानी डीएनए। ठीक है, तो यहाँ पर आपको बात आई कि नहीं आई? यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यार RNA की जो संरचना होती है, अब बात आती है यार संरचना का मतलब क्या होता है। हमारा जो RNA का जो संरचना होता है वह आपको एक कुंडली होता है। क्या होता है, एक कुंडली होता है। अब बात आती है यार संरचना का मतलब क्या होता है, इसका स्ट्रक्चर यानी कह सकते हैं इसका आकार कैसा है, कह सकते हैं आकृति, और कह सकते हैं इसका प्रकार। संरचना का मतलब आकार और प्रकार और आकृति होता है। क्लियर? तो मेरे साथ ही संरचना का जो कह सकते हैं मतलब होता है ना, वो आपको क्या होता है, आकार, प्रकार और आकृति। क्लियर? और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि RNA की जो संरचना होती है एक कुंडली होती है। हमारा जो डीएनए था वह दो कुंडली था, तो कैसा था, तो हमारा जो डीएनए था कुछ इस प्रकार की था, द्विकुंडलित था। ठीक है, लेकिन यहाँ पर हमारा जो RNA होता है ना, एक कुंडली का होता है, इस तरह से एक कुंडली का होता है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह से डीएनए में होता है, चार दोनों तरफ से होता है, यानी डीएनए जो होता है द्विकुंडली होता है, लेकिन RNA क्या होता है, एक कुंडली होता है। अगर इसको हम फोटो को देखा, फोटो को देखें तो अब देखिए कुछ इस प्रकार की फोटो होती है। तो यहाँ पर आप फोटो देखने का प्रयास कीजिएगा। यहाँ पर मैंने आपके सामने फ़ोटो को ला दिया है।
और आप देखने का प्रयास कीजिएगा। हमारा डीएनए का जो स्ट्रक्चर होता है, देखिए कुछ इस प्रकार की होती है। आपको मैं जानता हूँ कि क्लियर नहीं दिखाई पड़ रही होगी क्योंकि यहाँ जो फोटो है ना, डाउनलोड करते समय ही इसका क्वालिटी कम हो चुकी थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डीएनए का क्या है, सॉरी RNA का क्या है, स्ट्रक्चर है। तो यहाँ पर एक कुंडली क्या है, इसका एक संरचना है, और लेकिन RNA में इस तरह से दो होती है, ठीक है। सॉरी यहाँ जो RNA का यह क्या है, संरचना है, और इसके बाद डीएनए में हमारा कैसा होता है, तो डीएनए में इस तरह से है ही, और सॉरी RNA में इस तरह से है ही, और डीएनए में कुछ इस प्रकार की हो जाती है। यानी RNA में आपको एक कुंडली होती है और डीएनए में आपको क्या होती है, द्विकुंडली होती है। यानी डी से दो गो और आर से समझिए, ए, मतलब आर से याद करने का एक कुंडली और डी से समझ रहे हैं दो टो, ठीक है। तो यहाँ पर डीएनए का, सॉरी RNA का स्ट्रक्चर है जो कुछ इस यहाँ पर जो नाम है हमारा, जो RNA के अंदर कुछ इस प्रकार के नामें होती है जो कि आपको याद करनी होती है। हमारा जो स्ट्रक्चर में RNA का जो नाम होता है कुछ इस प्रकार की होती है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको क्लियर नहीं दिख रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दिख नहीं रहा है, लेकिन आप याद करने का, हम जो बोलेंगे ना आपको याद कर लेनी है। तो यहाँ पर याद रखनी है एडीनिन, और इसके बाद है ग्वानिन, और इसके बाद है साइटोसिन। तो ये सब आपको नामें हैं जो कि आपको याद रखनी है, या रटनी नहीं है, सॉरी यहाँ पर समझनी नहीं है। और इसके बाद आता है क्या, यूरेसिल। ये सब क्या होता है, RNA में क्या होता है, पाया जाता है, ठीक है। तो यह आपको याद करनी है, बल्कि समझनी नहीं है। तो यह स्ट्रक्चर में क्या होता है, पाया जाता है। तो इसकी संरचना में क्या होता है, तो पाया जाता है। तो इसको हम थोड़ा सा क्या करते हैं, हटाते हैं और आप देखने का प्रयास कीजिए। तो यहाँ पर आपने देख ही लिया कि हमारा जो RNA की जो संरचना होती है वह क्या होती है, एक कुंडली होती है, और डीएनए की क्या होती है, द्विकुंडली होती है, समझे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हम RNA से डीएनए बना सकते हैं। अगर हमको RNA मिल जाए तो हम क्या बना सकते हैं, डीएनए बना सकते हैं। क्लियर, डाईऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड, ठीक है। डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है, डाईऑक्सी न्यूक्लिक एसिड, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हम RNA से क्या बना सकते हैं, डीएनए बना सकते हैं। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि हम RNA से डीएनए बना सकते हैं, तो आपको क्या बताने कि हाँ, आसानी से हम बना सकते हैं। हम कैसे बना सकते हैं वे हम आगे की बातों में चर्चा करेंगे, अभी इसी वीडियो में आगे हम बात करेंगे। और फिर यहाँ पर है डीएनए मिल जाए तो हम RNA भी क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो यह भी बात आपको याद रखनी है कि अगर हमको RNA मिल जाए ना, थोड़ी सी इसको हम छोटा करते हैं, अगर आपको दिख नहीं रहा है तो हाँ समझ नहीं आ रहा है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आप डीएनए अगर मिल जाए यानी कह सकते हैं अगर आटा मिल जाए तो यार रोटी तो बनना ही बनना है, ठीक है। तो उसी प्रकार के यहाँ पर DNA मिल जाए तो RNA बना सकते हैं हम आसानी से, और RNA मिल जाए ना तो हम DNA आसानी से बना सकते हैं। क्लियर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आप ये RNA जो होता है ना, यानी RNA का जो फुल फॉर्म होता है राइबो न्यूक्लिक एसिड। तो यह जो होता है इसमें दोस्तों क्या होता है कि राइबो शुगर पाया जाता है, ठीक है। तो यह भी बातें हैं जो कि आपको यहाँ पर याद रखनी है। क्या रखनी है? तो यहाँ पर आपको याद रखनी है और याद रखने के साथ साथ आपको कॉपी में भी नोट कर लेनी है। तो आप यहाँ पर ये सब जितने भी हम बतलाए हैं ये आपको लिखते चलिए वीडियो को रोक रोक कर। तो यहाँ पर और भी बातें हैं जो कि RNA से रिलेटेड है, और हाँ ये भी, यह जो वीडियो है कि RNA से क्या है रिलेटेड है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो RNA होता है ना, वह प्रोटीन का क्या करता है, निर्माण करता है, प्रोटीन का संश्लेषण करता है, संश्लेषण यानी निर्माण करता है। हमारा जो RNA होता है वह आपको क्या करता है कि दोस्तों प्रोटीन का निर्माण करता है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि RNA में क्या होता है, यूरेसिल होता है। आपको मैंने अभी स्ट्रक्चर जो बतलाया था उसमें भी हमने बताया था कि RNA में क्या होता है, यूरेसिल होता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर कॉपी में लिख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं छोटा कर देता हूँ और आप लिखने का प्रयास कीजिए। तो आप लिख सकते हैं यहाँ पर इस प्रकार के। यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट लीजिए और लेने के बाद यहाँ पर आप ए, कह सकते हैं यहाँ पर भी आप लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिख लीजिए और इसके बाद और भी आगे है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार के हैं, आप लिख लीजिए। तो आगे की बातें में हम देखते हैं और क्या-क्या चीज़ों को सीखने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आसानी से कि लिखा क्या हुआ है। तो RNA की अब हम प्रकार समझते हैं। जिस प्रकार हम DNA के प्रकार देखे थे उसी प्रकार हम RNA के अब प्रकार के बात हम करते हैं। प्रकार यानी उसके कितने भाग हैं। तो यार हमारा जो RNA होता है ना उसके तीन भाग होते हैं। हमारा RNA जो होता है वो कितने होते हैं, उसके कितने भाग होते हैं, तो हमारा तीन भाग होते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा जो RNA का जो भाग होता है वह कितने होते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन होते हैं। तो आपको ख्याल रखनी है एम RNA, आपको डरनी नहीं है, मैं आपको धीरे धीरे समझा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एम RNA और इसके बाद है टी RNA और इसके बाद जो होते हैं आर RNA. अभी हम इन तीनों के बारे में फुल जानकारियाँ यानी कुछ कुछ तो जानकारियाँ प्राप्त करेंगे ही करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो RNA होता है ना वो कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं, यानी तीन टाइप्स के होते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहला होता है एम RNA और इसके बाद टी RNA और इसके बाद आर RNA. अब इन सभी का हम फुल फॉर्म यहाँ पर देखते हैं और आप आसानी से देखने का प्रयास कीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ी सी और इसको हम साइज ना बड़ा करते हैं।
तो यहाँ पर एम आर एन ए यानी देख सकते हैं, एम का मतलब मैसेंजर, ठीक है, एम का मतलब मैसेंजर यानी आप समझ रहे हैं मैसेज को एक जगह से दूसरे जगह ले जाने वाले को हम क्या कहेंगे, मैसेंजर। तो एम RNA ka full form क्या हो जाएगा, तो मैसेंजर RNA यानी राइबो न्यूक्लिक अम्ल यानी एसिड, ठीक है। और यहाँ पर टी ए, टी RNA ka full form यहाँ पर देख सकते हैं, टी फॉर ट्रांसफ़र, ठीक है, टी का मतलब ट्रांसफ़र, ट्रांसफ़र यानी आप समझ सकते हैं परिवहन, ट्रांसफ़र यानी क्या होता है, परिवहन। अभी हम सबको बारे में बात करेंगे आगे की ओर, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, थोड़ी सी यहाँ पर हम क्लियर कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखें तो लिखा हुआ है टी फोर ट्रांसफ़र यानी कह सकते हैं परिवहन, परिवहन यानी यहाँ पर जो है, यहाँ पर आप देख सकते हैं आर, आर का मतलब क्या होता है, राइबोसोम, राइबोसोम RNA. तो यहाँ पर आपको देखना क्या है, आप आसानी से देख सकते हैं। तो आर फोर क्या होगा, राइबोसोम RNA, और इसके बाद आप देख सकते हैं टी फोर ट्रांसफ़र RNA. तो RNA ka full form पता ही है और अभी भी हमने एम का और टी का और आर का फुल फॉर्म बता ही दिया, क्लियर। तो अब हम समझते हैं इनके कुछ कार्य को और आप समझने का प्रयास कीजिएगा। सबसे पहले हम समझते हैं यहाँ पर कि यार यहाँ पर एम, एम RNA आखिर होता क्या है। एम फॉर मैसेंजर यानी मैसेज को एक जगह से, मतलब मैसेज को क्या करने वाला है, ये पहुंचाता है कि यार क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर यह क्या करता है कि यह पहचान, पहचानने का कार्य करता है। अब बात आती है कि हमारा जो एम RNA होता है ना, यानी मैसेंजर RNA जो होता है ना, उसका क्या कार्य होता है। तो उसका कार्य क्या होता है, पहचानने का कार्य करता है, यह मैसेज करता है कि यह किस चीज़ का है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो एम RNA होता है, यानी एम का मतलब मैसेंजर और RNA का मतलब राइबो न्यूक्लिक एसिड। तो यहाँ पर एम RNA जो होता है ना, वो आपको क्या करता है, पहचानने का कार्य करता है। तो किस चीज़ को, तो एमिनो एसिड को, ठीक है, एमिनो एसिड यानी कह सकते हैं एमिनो अम्ल। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने एम RNA के बारे में बता दिया है। और इसके बाद आप देख सकते हैं टी RNA यानी टी फोर ट्रांसफ़र और RNA का मतलब क्या कह सकते हैं, राइबो न्यूक्लिक अम्ल यानी न्यूक्लिक एसिड, ठीक है। तो इसका जो कार्य है कुछ इस प्रकार के है कि यह परिवहन का कार्य करता है। अब बात आती है कि यार हमारा जो परिवहन होता है ना, यह आखिर होता क्या। तो मैं आपको छोटी सी जानकारी देता हूँ जो कि आप बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं। यहाँ पर एक क्या है, जगह है, और यहाँ पर भी एक जगह है। मान लेते हैं यहाँ पर कोई वस्तु है और यहाँ से धीरे धीरे यहाँ पर आ गए, तो यह आपको क्या कहलाएगा, परिवहन। परिवहन कहने का मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान तक किसी भी चीज़ को जाना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो टी फोर ट्रांसफ़र जो RNA होता है वह क्या करता है, वह परिवहन का कार्य करता है। और परिवहन किस चीज़ का करता है, तो आपको बात याद रखनी है एमिनो अम्ल यानी कह सकते हैं एमिनो एसिड को।
यहाँ पर आप देख सकते हैं। आगे की बातों को हम देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं लास्ट है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। और भी बातें जो कि हम नीचे है, देखिए आप यहाँ पर आगे की बातें और भी है। तो यहाँ पर जो है R R N A, R R N A यानी कह सकते हैं राइबोसोम RNA. अब यार आपको दिमाग में यह भी बात आ रहा है कि यार राइबोसोम आखिर हो है क्या। तो मैं सबसे पहले आपको कार्य यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ, जो कि आप देख सकते हैं कि राइबोसोम RNA यानी RNA का full form ribo nucleic acid, ठीक है। तो इसका जो कार्य है सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि यह क्या करता है, प्रोटीन का निर्माण करता है, जो कि मैंने यहाँ पीछे बतला ही दिया था। तो हमारा जो राइबोसोम होता है ना, वो आपको क्या करता है, प्रोटीन का निर्माण करता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं राइबोसोम के बारे में हम कुछ जानकारियाँ लिख दी हैं कि हमारा जो राइबोसोम होता है ना, सजीव कोशिका यानी सजीव हम लोग हैं तो हमारी जो कोशिका है वह कोशिका द्रव्य में क्या होता है, स्थित बहुत ही छोटे कण होते हैं, ठीक है। तो आपको याद रखने कि हमारा जो राइबोसोम होता है ना, वह आपको क्या होता है, कोशिका द्रव्य में पाया जाता है और जो बहुत क्या होता है, छोटे एक कण होता है, एक टुकड़ा होता है, ठीक है। तो यहाँ तक की बातें आपको आसानी से आ गई होगी और आप यहाँ तक की बातें को नोट्स कर सकते हैं, यानी आप लिख सकते हैं। अगर आप लिखना चाहते हैं तो यार रोक रोक कर लिख लीजिए। और यहाँ पर आप देखिए कुछ इस प्रकार के है, लिखिए, और यहाँ पर भी आप लिख लीजिए। और इसके बाद धीरे धीरे आप यहाँ पर सब चीज़ों को लिख सकते हैं। तो आगे की बातें हैं, देखिए हम क्या क्या चीज़ों को और भी जानने वाले हैं। तो यहाँ पर और अंतिम बातें हैं, अगर आपको कोई यहाँ तक के डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो हमारा जो DNA होता है ना, DNA से क्या होता है, RNA बनता है। तो यार DNA से RNA बनता है, जिसको हम क्या कहते हैं, ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं, ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। यानी कह सकते हैं आपको यहाँ पर बात याद रखनी है, ट्रांसक्रिप्शन का मतलब क्या होता है, आपको होता है नकल करना, यानी कह सकते हैं प्रतिलिपि, ठीक है। तो हमारा DNA से RNA बनना क्या कहलाता है, ट्रांसक्रि कह सकते हैं ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इसके बाद आगे है RNA से DNA बनना क्या कहलाता है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है। तो आप यहाँ पर आसानी से देख सकते हैं। और आगे है जो कि यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आप देखिए कि लिखा क्या हुआ है कि RNA से प्रोटीन बनता है, जिसे हम कहते हैं ट्रांसलेशन। ट्रांसलेशन यानी आपको पता ही है, यानी अनुवाद, ठीक है। और इसके बाद है DNA से DNA बना लेना आपको क्या क्या कहलाता है, रिप्लिकेशन, यानी कह सकते हैं पुनरावृत्ति, यानी पुनरावृत्ति यानी दोबारा बनना, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो जो बातों को यहाँ पर आप शेयर, हम शेयर किए हैं, आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो यहाँ तक आप स्क्रीनशॉट लीजिए और इसके बाद हम तो यहाँ पर आप ले लिए हैं तो अब यहाँ पर भी ले लीजिए और इसके बाद धीरे धीरे आप यहाँ पर भी ले लीजिए, अब यहाँ पर भी ले लीजिए और इसके बाद धीरे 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 आप यहाँ पर भी ले लीजिए और इसके बाद धीरे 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 आप यहाँ पर भी ले लीजिए। और जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा, और मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ कुछ यहाँ पर लिखवा दिया है, आप वहाँ पर क्या कीजिएगा कि लिख लीजिएगा, ठीक है।
तो ये थी आपके डीएनए से, RNA से रिलेटेड आपको कुछ इंपॉर्टेंट जानकारियाँ। अगर आपको इसमें कुछ भी डाउट लगा हो तो आप वीडियो के नीचे कुछ भी लिख कर जा सकते हैं। तो आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम और नेक्स्ट वीडियो के साथ। और आज के इस वीडियो में हम जो जाने वह है RNA, ठीक है। RNA से रिलेटेड अगर आपको दोबारा डाउट है तो आप पूछ सकते हैं, क्योंकि मैं बार-बार आपको एक ही चीज़ों को बोल रहा हूँ। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है।